नमस्कार दोस्तों मैं हूँ नीरग और आपकी अपनी एकक्षा में स्वागत है इस वीडियो में हम लोग एडिशन और फेजर क्वांटिटी का सेकंड मेथड पढ़ेंगे जो कि method of component पिछले method जो हम लोगोंने parallelogram method पढ़ा था वहाँ पे सिर्फ अगर वेक्टर दो है तो उन के बाद हम लोग method of component explain करते हैं तो देखिए हमने एक यहां वेक्टर ले लिया है फेजर डाइग्राम लिया है जिसमें तीन वेक्टर है वी वी टू और वी त्री और सभी वेक्टर का जो है एंगल जो है रेफरेंस से दिया हुआ जाने कि आप देखें तो यह पॉस्टिव v3 की value find करके बताइए कि क्या आता है तो उसके लिए आपको क्या करना है सबसे पहले आप क्या करेंगे कि यह जो सभी वेक्टर हैं जितने भी यहां पर हमने तीन लिया है आप तीन से ज्यादा भी ले सकते हैं सभी का x component और y component हम resolve करेंगे तो x component resolve करना है तो आप देखिए तो v1 का x component हम यहाप लिख लेंगे x component of vector हम मान लेते हैं कि यह क्या है हमारा vx है तो vx is equal to v1 का देखिए तो cos component आ रहा है तो हम क्या लिख सकते हैं v1 cos theta 1 फिर v2 का भी जो resolution करेंगे तो आप x component ही आएगा तो क्या हो जाएगा आपका v2 cos theta 2 फिर v3 का भी देखें तो यह भी positive x-axis पर ही इसका component आ रहा है तो यह क्या हो जाएगा आपका v3 cos theta 3 तो इस तरीके से हमको एक vector मिल जाएगा x component that is vx इसके बाद हमको क्या करना होगा इन्ही सभी vectors का y component भी calculate करना होगा तो हम यहाप v y calculate करेंगे तो v y का मतलब क्या हुआ आप देखें तो v y का मतलब है कि इन सभी vectors का y component हमको लेना पड़ेगा इस तरीके से तो सबसे पहले अगर v1 की बात करें तो v1 देखें क्या है v1 का sin component आएगा तो हम लिखेंगे v1 sin theta 1 यह भी positive y-axis पर है इसलिए यहाँ पर plus में है फिर v2 के लिए देखें तो v2 भी आप देखे तो क्या रहा है इसका भी positive y-axis पर ही component आ रहा है तो हम क्या लिखेंगे v2 sin theta 2 फिर इसके बाद v3 का अगर आप देखेंगे तो v3 का negative side में आ रहा है तो हम लिखेंगे minus v3 sin theta 3 तो इस तरीके से हमको vx और vy की value जो है वो मिल जाएगी जब भी आपको numerical दिया गया होगा उसमे सब v1 v2 v3 theta 1 theta 2 theta 3 यह सारी values दी गई होंगी तो आप जब इसको solve करेंगे तो आपको vx और vy की value individually अलग-अलग मिल जाएगी तो अब क्या किया है हम लोगों ने अभी तक यह जो तीन vectors थे उन तीनों vectors को x और y component में resolve करने से अब हमारे पास सिर्फ दो vector बचे है एक है vx और दूसरा क्या है हमारा vy तो अब अगर हम phasor diagram resultant के लिए draw करें तो हमें क्या मिलेगा यह हमारा हो जाएगा x component that is vx और y component हमको क्या कितना मिल जाएगा vy अब इन दोनों को आपस में आप add कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा resultant vector v तो आप यहाँ पर resultant vector v तो यानि कि हम क component में resolve करके कितने भी vectors हो उनको हम दो vector में बना ले रहे हैं उनके x component और y component x component और y component और फिर उसके बाद हम उनका resultant calculate कर ले रहे हैं तो देखिए तो यहाँ पर x और y के बीच में कितना angle है 90 degree है तो 90 degree है तो आपने दो vector का addition parallelogram method में पढ़ा है तो यहाँ पर v is equal to क्या हो जाए आपका यह formula होता है तो एक जगह पर क्या है आपका vx है और b की जगह पर क्या है आपका vy है तो आप लिखेंगे यहाँ पर vx का square plus v y का square plus 2 v x v y cos of 90 degree और यह पूरी चीज जो है अंडर रूट में रहेगी इसके बाद हमको क्या मिल जाएगी value आप देखिए तो cos 90 कितना हो आपका 0 होता है तो यह पूरा term क्या हो जाएगा आपका यह पूरा का पूरा term क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा तो आपको value मिल जाएगी vx का square plus v y का square v is equal to under root में आजाएगा यानि कि a square plus b square का सकते है एक जगह पर vx है तो vx square plus v y square तो इस तरीके साब को resultant voltage की value मिल जाएगी एंगल अगर phi है तो हम phi की value भी यहां पर निकाल सकते हैं कैसे tan phi की value लिखेंगे tan phi is equal to कितना होगा v y upon v x v y upon v x यहां से हमको phi की value क्या मिल जाएगी tan inverse v y upon v x तो हम क्या देख रहे हैं कि अगर हमारे पास दो से ज़्यादा vectors हैं तो उनका हम लोग बड़े आराम से resultant method of components से calculate कर सकते हैं resultant की value यहां से मिल जाएगी और आपको angle यह मिल जाएगा करना क्या होगा सिर्फ हमें कि x component सभी vectors का निकालना होगा फिर y component निकालना होगा और यह हमको formula apply कर देंगे तो हमें values जो है वो मिल जाएगी आसा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगे अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ share करें और चैनल को subscribe कर लें धन्यवाद